News 18 इंडिया उठान और इसलिए इत्मिनान से आप आखर तक इस वीडियो को जरूर देखे गा क्योंकि इस वीडियो के आखर तक आपको सब्सक्राइब कैसे जरूर पड़ता है अब ऐसे में मैं शुरुआत करती हूं जो लोग इस वक्त मेरे साथ जुड़े हैं जो इस खबर के बारे में हो सकता है बहुत जादा जानकारी ना रखते हूं तो उन्हें में थोड़ा पीछे लेकर चलती हूं 7 अक्टूबर 2023 जिसका शुरुआत में ही मैंने जिक्र किया कि वो दिन होता है जब हमास की तरफ से सबसे पहला हमला किया जाता है इसराइल पर और उसके बाद क्या था जब वहाँ पर हमास के लड़ाकों ने इसरैल में मासूम लोगों को निशाना बनाया इसरैल के नागर को खात्मा नहीं हो जाता अब ऐसे में बहुत लंबा वक्त बीद गया हमने इस युद्ध में इसरैल को भी भारी नुकसान उठाते हुए देखा तो हमास को भी यानि कि फिलिस्तीन जब मैं कहा रही हूं तो क्योंकि वहीं से पूरी लड़ाई शुरू हुई थी फिलिस्तीन आम लोगों की भी जान जाती है न जाने कितने ऐसे लोग हैं जो जखमी है और अभी भी मैं आपको बता दूँ कि कई सारे लोग अभी भी बंधक हैं यानि कि जब हमास के लड़ाकों ने 7 अक्टूबर को हमला किया था जब वो जमीनी ऑप्रेशन भी उनकी तरफ से जब कि लटवार किया गया है तो आप यकीन मानिए कि 60,000 से ज्यादा लोग वहां फिलस्तिन में ऐसे हैं जो जखमी हैं 20-25,000 लोग ऐसे जिनकी मौत हो चुकी है और ना जाने कितने ऐसे लोग हैं जो मिले भी नहीं हैं यानि कि वो लापता हैं अस्पताल लाशों से भर गए हैं एक के बाद एक हवाई हमले और जमीन से लेकर आसमान तक हमले किये जा रहे हैं लेकिन ये हमले हैं ये युद्ध है कि रोकने का नाम ही नहीं लेता अब युद्ध को रोकने के लिए ऐसा नहीं किसी ने कोशिश नहीं की गई है क्योंकि इसरेल को अमेरिका का पूरा खुल किया जाता है लेकिन क्या इस्राइल को इसका नुकसान नहीं उठाना पड़ा है इसी लिए अब इस युद्र से जुड़ी हुए एक सबसे बड़ी ख़वर जो निकल कर सामने आई है वो भी आप जान लीजिए इस्राइल को पहली बार सेनिकों के लिहाद से बहुत बड़ा 25 सेनिक ऐसे है इस्राइल के जो मारे जा चुके हैं और हमला हमास ने किया यानि कि ये खुद आईडियेफ की तरफ से जो इस्राइल की सेना है उनकी तरफ से ऑफिशल स्टेट्मेंट दिया गया है कि ये बहुत बड़ा हमला है जो हमास के लड़ाकों की तरफ से किया गया ह अब ऐसे में मैं आपको ये भी बता दू कि इसरेल की सेना जो समय समय पर जमीन से लेकर आसमान तक जब युद्ध में डटी हुई है तो अपने प्लान को भी बार-बार चेंज करती है यानि कि आप वो समय याद करिए जब पूरी तरह से खास तोर पर गाजा पटी वो जगा वो इलाका जहां पर लंबे समय से हमने संघर्ष और युद्ध होता हुआ देखा है वहां पर यानि कि इसरेल की जो सेना है वो ग्राउंड पर उतरती है उस पूरे इलाके को घेड लेती है लेकिन इतना आसान नहीं था हमारे सयोगी जो ग्राउंड जीरो पर बौर की कवर जाना यानि कि मौत को आप बुलावा दे रहे हैं तो वो तो पहले से घात लगा कर आप पर हमला कर लेंगे लेकिन उसके बाद भी अपनी स्टाड़ी को बहुत मजबूट किया इसराइल ने अप जिसके बारे में आपको पहले बता बता रही थी कि कैसे जब हमास की तरफ स हमला किया गया था तो कहीं सारे ऐसे लोग थे जन्हें बंधक बनाए गया था, अब मैं आपको ये भी बता दू कि अमेरीका ने जब दवाओ बनाया जब अलग-अलग देशों से दवाओ आना शुरू हुआ तो हमास ने दावा किया कि कहीं सारे ऐसे बंधक जीने छोड़ दिया गया है लेकिन जानकारी अभी भी यह कहती है कि पूरी तरह से बंधकों की रहाई अभी भी नहीं हुई है अब ऐसे में जो परिजन है उन बंधकों के वो समय समय पर इसरैल से लेकर अलग-अलग देशों में प्रदर्शन करते हैं म एक तरफ हमास है जो अब जितना उस पर हमला किया जाता है वो double हमले के साथ आत्कत के साथ वाले आका हैं वो दूसरे देशों में बैठे और उनको सारा ब्रीफ करते हैं यानि कि वो और मजबूती से इस मैदान में डटे रहें इसलिए उनके आका भी लगातार जो उनके आतंके उनको ट्रेनिंग दे रहें दूसरी दरफ कौन है इसरेल इसरेल जो ये कस्म खाचुका यानि कि नितन्याहु जो कस्म खाचुके हैं कि ये युद्ध विराम सिर्फ तभी हो सकेगा जब खात्मा हो जाएगा हमास का अब ऐसे में सवाल ये है कि आखिर युद्ध विराम होगा कैसे क्योंकि ये तो तैह है कि दोनों तरफ से लोग तो परिशान हो ही रहे हैं और आस तोर पर इस्रेयल में जहां पर मासूम लोगों को एक के बाद हमास की लड़ा के निशाना बरा रहे हैं अब ऐसे में क्या ये पहल की जाएगी किसी की भी तरफ से क्योंकि ये तो देखकर नहीं लगता कि इस्रेयल अपने पाउं पीछे हटाने को तयार है ये देखते हु हुआ है क्योंकि इस्रेयल इस बात पर भरोसा नहीं कर सकता कि हमास फिर से अटैक नहीं करेगा इसलिए नेतन याहू इस बात को लेकर बिल्कुल क्लियर है कि चाहे किसी से रिष्टे बिगड़ते हुँ तो बिगड़ जाए लेकिन युद्ध विराम नहीं होगा लेकिन ल हमारे साथ आपको इस विडियो कैसा लगा या इस युद्ध की बारे में आपकी क्या राय आप कॉमेंट करके हमें जरूर बताएए कर दो